नमस्कार मित्रों, दूरस्थ एवं मुक्त शिक्षा और संस्कृति की आवाज़ ये है उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का community radio hello Haldwani. 91.2 megahertz की फ्रीक्वेंसी पर आप इस रेडियो को सुन पाते हैं। दोस्तों, गंगा दशहरा द्वारपत्र जो त्यौहार है उसका क्या महत्व है, क्यों इस त्यौहार को मनाया जाता है, उत्तराखंड के लिए इस त्यौहार का क्या खास महत्व है और और नदियों पर बहुत अच्छे विस्तार और विश्लेषण के साथ बता रहे हैं रीसर्च एसोसिएट चन्द्रशेखर तिवारी जी। चन्द्रशेखर तिवारी जी इस वक्त रीसर्च एसोसिएट हैं दून पुस्तकालय एवं शोध केंद्र देहरादून में। पिछले दो तीन दशकों से लगातार उत्तराखंड के मुद्दों पर लिख रहे हैं, कई महत्वपूर्ण संस्थानों में काम कर चुके हैं। दूरदर्शन आकाशवाणी से लगातार वार्ताएँ उनकी प्रसारित होती हैं। इस महत्वपूर्ण रिकॉर्डिंग को उन्होंने हमें अपने फ़ोन से भेजा है, तो उम्मीद है आप सबको ये नई जानकारी पसंद आएगी। तो आइए सुनते हैं आज की ये बातचीत।
लोक में हर नदी गंगा है। भारतीय संस्कृति में नदियों को सर्वोच्च सत्ता के रूप में आसीन करने और उसे देवत्व स्वरूप प्रदान करने की अलौकिक परंपरा रही है। लोक में यह मान्यता प्रबल रूप से व्याप्त है कि नदियों का स्वभाव हमेशा से ही परोपकारी प्रवृत्ति का रहा है। नदियाँ अपने जल से जीव जगत की प्यास बुझाकर उन्हें जीवन दान तो देती ही हैं, वहीं वह अपने जल से अन्न को सिंचित कर प्राणियों का भरण पोषण भी करती हैं। यही नहीं, वह अपने अंदर समेटे असीम जल शक्ति से विद्युत पैदा कर इस पूरे संसार को आलोकित करने की क्षमता भी रखती है। नदियों के साथ हमारा भावनात्मक लगाव सदियों से जुड़ा रहा है। विश्व के अधिकांश प्राचीन तीर्थ स्थल, आश्रम व नगर इन नदियों के किनारे ही विकसित हुए हैं। इन्हीं नगरों से भारतीय संस्कृति के विविध पक्ष नदी की धारा के साथ साथ सतत रूप से आगे बढ़ते रहे। इन नदियों ने हमारे भारतीय समाज व साहित्य को कई मिथकों, लोक कथाओं और लोकगीतों की सौगात देकर समृद्धता भी प्रदान की है। देशज संस्कृति की अगुवाई करते कुंभ, महाकुंभ जैसे विशाल पर्व व मेले इन नदियों के तट पर ही आयोजित होते रहे हैं। नदियों ने प्राकृतिक तरीके से कई गाँव, इलाकों, राज्यों व देश की सीमाओं का निर्धारण किया है। जहाँ नदियों के नाम पर व्यक्तियों व स्थान विशेष के नाम रखने की परंपरा रही है, वहीं ये हमारी भारतीय परंपरा में जो ये नदियाँ हैं, ये सामाजिक सृजन व चेतना का संवाहक बनकर उभरी हैं।
भारतीय संस्कृति में मनुष्य का जीवन व मोक्ष इन नदियों से ही जुड़ा हुआ है। इसी कारण गंगा को सर्वोच्च स्थान दिया गया है। माना गया है कि गंगा मात्र इस धरती पर ही नहीं, अपितु आकाश और पाताल में भी प्रवाहित होती है। इसी वजह से वह त्रिपथगा भी कहलाती है। भारतीय लोक में सप्त नदियों के जल को बहुत ही पवित्र माना गया है। स्नान ध्यान के समय कहा जाता है कि सप्त नदियों जैसे गंगा, यमुना, सरस्वती, गोदावरी, नर्मदा, सिंधु और कावेरी, इन सभी नदियों का पवित्र जल मेरे स्नान के लिए रखे गए जलपात्र में समाहित हों और और मुझको पवित्र करें। पौराणिक आख्यानों के अनुसार धरती में गंगा जी का अवतरण ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की दशमी को माना गया है। इसलिए इस तिथि को गंगा दशहरा का पर्व मनाया जाता है। धार्मिक दृष्टिकोण से हटकर यदि हम पर्यावरणीय नज़रिए से गंगा अवतरण की कथा और गंगा दशहरा पर्व की मान्यता देखें तो इसमें हमें साफ तौर पर हिमालय और संपूर्ण परिवेश को बचाए रखने के संवेदनशील भाव दिखाई देते हैं। राजा भगीरथ के कठिन तप के बाद गंगा जब धरती पर आने के लिए राजी हो गई तो संकट इस बात का आ गया कि गंगा के इस प्रचंड वेग को धरती एक साथ कैसे संभाल पाएगी। आखिर में समाधान के तौर पर उपाय सुझाया गया कि यदि भगवान शिव अपनी विशाल जटाओं में इस गंगा के आवेग को समाहित कर उसकी एक धारा को पृथ्वी पर छोड़ दें तो ये जो धरती है वो गंगा का वेग आसानी से संभाल सकेगी। आखिर में शिव ने इस विशाल गंगा को अपनी जटाओं में समेट लिया और उसके बाद उसकी एक धारा को पृथ्वी पर छोड़ा जो भग जो भागीरथी कहलाई। उसके बाद अन्य जटाओं से और भी जलधाराओं को छोड़ा जो कालांतर में अन्य नदियों का प्रतीक बनकर उभरी। इसीलिए शायद हमारे देश में जो ये सप्त नदियाँ हैं, यमुना, सरस्वती, नर्मदा, सिंधु, कावेरी, ये भी सभी इसके अलावा छोटी बड़ी नदियाँ, उनको भी गंगा के समान मानने की परंपरा रही है। मध्य हिमालयी भाग में स्थित उत्तराखंड के हिमानी और गैर हिमानी स्रोतों से निकलने वाली आंचलिक नदियों के नाम भी यहाँ गंगा के नाम से जुड़े हुए हैं। जैसे यहाँ भी अभी कई नदियों के नाम जैसे रामगंगा, काली गंगा, सरयू गंगा, गोमती गंगा, कैल गंगा, धौली गंगा व खीर गंगा, ये सब गंगा के नाम पर ही रखे गए हैं। चार पाँच दशक पूर्व उत्तराखंड का गंगा दशहरा पर्व बरबस याद आ जाता है। हमारे उत्तराखंड के कुमाऊं अंचल के गांव कस्बों में दशहरा पर्व अत्यंत उल्लास के साथ मनाए जाने की परंपरा रही है। जेठ की तपती गर्मी के बीच घर व मंदिर के चौखटों के ऊपर रंग बिरंगे द्वारपत्र लगाए जाते हैं। गांव के कुल पुरोहित अपने हाथों से बनाने के बाद इन्हें जजमानों को देते हैं और बदले में उनसे अनाज व दक्षिणा प्राप्त करते हैं। स्थानीय मान्यता है कि यह द्वारपत्र एक तरह से सुरक्षा कवच की तरह काम करता है और इस द्वार पत्र को लगाने से घरों में प्राकृतिक आपदा और वज्रपात से सुरक्षा होती है। इसके साथ ही यह भी माना जाता है कि चोरी, अग्नि आदि का भय भी इस द्वार पत्र से नहीं रहता है। दशहरा द्वारपत्र रंग बिरंगी ज्यामिति डिजाइनों से अलंकृत रहते हैं और इस पत्र के मध्य भाग में गणेश अथवा मकरवाहिनी गंगा के साथ साथ शिव, हनुमान और अन्य देवी देवताओं के चित्र भी अंकित रहते हैं। इन सभी को एक तरह से विघ्न बाधाओं को हरने वाला माना जाता है। हमारी मान्यता में गंगा को देव नदी का स्थान मिला हुआ है और इसका जो धरती में जो अवतरण माना जाता है वह जीव जगत के कल्याण के लिए ही हुआ है, ऐसी मान्यता है। पुराने समय में जो ये गंगा दशहरा द्वार पत्र बनाए जाते थे, इनमें प्राकृतिक रंगों का इस्तेमाल किया जाता था, जिनमें दाड़िम, किलमण, अखरोट व बुरांस व अन्य स्थानीय फूल पत्तियों के प्राकृतिक रंगों का प्रयोग बहुधा किया जाता था। इधर अब आधुनिकता के चलते बाजार से छपे छपे हुए दशहरा पत्र भी चलन में आने लगे हैं और जो ये गंगा दशहरा द्वार पत्र होता है, इन दशहरा द्वार पत्रों को पुरोहितों द्वारा सुरक्षा मंत्र से पूरित किया जाता है। इस जो दशहरा द्वार पत्र होता है, इसमें जो ब्रज निवारक मंत्र होता है वह इस तरह से है। अगस्तस्य पुलतस्य वैशंपायन एव च जैमिनिश्च सुमन्तस्य पंचते वज्रवारकः मुने कल्याण मित्रस्य जैमिनेश्च यस्यानुकीर्तनात् विद्युदग्नि भयं नास्ति, लिखिते च ग्रहोदरे यत्रानुपायि भगवन् हृदयास्ते हरिरीश्वरः। भंगो भवति ब्रजस्य तत्र शूलस्य का कथा। अर्थात इसका भाव इस तरह है कि अगस्त्यस्य और पुलस्त्य और वैशंपायन और जैमिनी वसुमंत ये पाँच जो महर्षि हैं, ये व्रज निवारक महर्षि हैं। कल्याणकारी मुनि जैमिनी का स्मरण करने तथा इस लिखे हुए मंत्र को ग्रह के, ग्रह द्वार के ऊपर लगाने से और इनके नाम का उल्लेख करने से ही जो आकाशीय बिजली है, अर्थात ब्रज का भय नहीं रहता है। जहाँ भगवान अनुकूल हों और हरि हृदय में हों तो उनके स्मरण मात्र से ही इस ब्रज का विनाश हो जाता है। फिर वहाँ शेष विपदा की कथा शेष ही नहीं रहती। कुमाऊं अंचल में इस दिन लोग प्रातःकाल होते ही सरयू व गोमती के संगम स्थल बागेश्वर और सरयू के उद्गम स्थल सरमूल और इसके अलावा भागीरथी व अलकनंदा के संगम स्थल देवप्रयाग, गंगा नदी के किनारे बसे हुए ऋषिकेश, हरिद्वार और इधर सरयू और रामगंगा के किनारे रामेश्वर, थल सहित तमाम अन्य तीर्थ व संगम स्थलों में लोग सुबह से ही स्नान व दान कर पुण्य अर्जित करते हैं। और हमारे इस पहाड़ के लोक में यह मान्यता बहुत गहन रूप से समाई हुई है कि यहाँ की जो हर छोटी बड़ी नदी, गाड़ गधेरे व धारे नौले हैं, यह एक तरह से गंगा के ही प्रतिरूप में इनको यहाँ पर माना गया है। गंगा नदी द्वारा पृथ्वी में पहुंचकर वहाँ के जी, जन जीवन को तृप्त करने की जो लोक भावना इस गंगा दशहरा पर्व के पीछे दिखाई देती है, उस आधार पर गंगा और इसकी सभी सहायक नदियों को भी गंगा के ही समान समझने की जो परंपरा आज भी कायम हमारे वहाँ है, यह एक बहुत बड़ी बात है। और इस गंगा दशहरा के दिन एक जो और परंपरा हमारे कुमाऊं अंचल में कुछ जगहों पर दिखाई देती है कि इस दिन लोग कुछ लोग इस दिन काली मिर्च, चीनी और सौंफ का एक मीठा शरबत भी तैयार करते हैं, जिसको गंगा जल या गंगा अमृत के समान ही माना गया है। और मान्यता यह है कि अगर इस दिन इस शरबत का सेवन किया जाए तो लोग उस साल भर तक निरोग रहते हैं।
आज अगर हम वर्तमान परिप्रेक्ष्य देखें, में देखें तो गंगा और उसकी तमाम सहायक नदियाँ जो हमारे यहाँ, हमारे देश में हैं, उनको इतनी महत्ता मिलने के बावजूद भी हमारा समाज इसकी पवित्रता और इसकी शुद्धता को बनाए रखने में एक तरह से असमर्थ साबित हो रहा है। जगह जगह जो नगरीय आबादी है, प्लास्टिक व कूड़े कचरे के ढेर हैं, सीवेज का जल है, कल कारखानों के खतरनाक रासायनिक अपशिष्ट प्रत्यक्ष व अप्रत्यक्ष रूप से इन नदियों में जा रहे हैं और इसके साथ ही तीर्थ स्थानों पर मूर्ति व पूजन सामग्री का जो विसर्जन किया जाता है, शमशान घाटों में अधजले शवों को नदी में जो बहा दिया जाता है, इन सब तमाम कारणों से इन नदियों का प्रदूषण बढ़ते ही जा रहा है, जो कि एक बहुत चिंताजनक बात है। और सही मायनों में अगर हम देखें तो हमारी जो ये भोगवादी जीवन शैली है, इन नदियों के सेहत को ख़राब कर रही है। मौजूदा हालत में देश की नदियों में जो यह प्रदूषण बढ़ रहा है, वह निश्चित ही एक चिंता का विषय इसको माना जाना चाहिए। और इस दिशा में जो कई तरह की जो इसको बचाने की जो कोशिशें हमारे समाज की ओर से होनी चाहिए, लेकिन विडंबना इस बात की है कि हम जिन नदियों को पवित्र मानकर हम पूजते आए हैं और उनकी वर्तमान दुर्दशा के प्रति हम इस तरह से अनभिज्ञ बने हुए हैं, जो कि एक तरह से इन नदियों के लिए सही बात नहीं समझी जानी चाहिए। इस तरह से हम देखें तो जो भी ये नदियों के संरक्षण, इनकी साफ़ सफाई की ओर हमको ध्यान अवश्य दिया जाना चाहिए। इन नदियों की गिरती सेहत की सुधार के लिए राज्य व केंद्र सरकार की ही ज़िम्मेदारी नहीं है, बल्कि जो हमारे समाज को भी इसके लिए आगे आने की ज़रूरत है। व्यक्तिगत व सामूहिक सहभागिता के ज़रिए हम इन लोक कल्याणकारी नदियों को साफ़ सफाई व सुरक्षा का प्रबंध प्रदान कर इनको हम काफ़ी हद तक प्रदूषित होने से बचा सकते हैं। अन्यथा वह दिन भी दूर नहीं जब धीरे धीरे हमारी यह नदियाँ अलोप होने लगेंगी और पौराणिक नदी सरस्वती नदी की तरह यह और नदियाँ भी हमारे इसी इतिहास का एक पृष्ठ बन जाएँगी। अगर देखें तो इसमें कोई संदेह भी नहीं।
तो दोस्तों, आप अंत तक हमारे साथ इस कार्यक्रम में बने रहे, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया और चन्द्रशेखर तिवारी जी का भी बहुत बहुत धन्यवाद कि हमारे श्रोताओं को उन्होंने इस महत्वपूर्ण जानकारी से रूबरू कराया। दोस्तों, अगर आपको कार्यक्रम पसंद आया हो तो अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा हमारे यूट्यूब चैनल, हमारे फेसबुक पेज पर। इसी के साथ अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाजत। नमस्कार।